हेलो एवरीवन, सो आज के इस वीडियो में हम यहाँ पे देखने जा रहे हैं कि हम जो स्क्रीनर जो हम देखते हैं उसको हम खुद से कैसे अपने कस्टमाइज़ करके अपने लिए कैसे बना सकते हैं। यहाँ पे कुछ हम ट्रिक्स भी देखेंगे कैसे हम दूसरे स्क्रीनर्स को मर्ज करके अपना कस्टमाइज स्क्रीनर बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले जो हम देखेंगे वो जाते हैं हम अपनी वेबसाइट पे जिस पे हम स्क्रीनर अपना बनाएंगे। तो हम यहाँ पे सबसे पहले देखिए आ गए हैं चार्टिंग की वेबसाइट पे, जिस पे हम यहाँ पे स्क्रीनर बनाएंगे। तो सबसे पहले इस वेबसाइट को हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम इस वेबसाइट पे आ गए हैं। देखिए अब इसमें आपको यहाँ तीन चीज़ें दिखेंगे। एक तो सबसे पहले यहाँ पे आपको इनका जो है लिंक्स होंगे, वेरियस लिंक्स होंगी जिन पे जाके जैसे आप क्रिएट स्क्रीनर कर सकते हैं या जो इनके खुद के स्क्रीनर्स हैं उनको आप देख सकते हैं, चार्ट्स आप लॉन्च कर सकते हैं, डैशबोर्ड आपका देख सकते हैं, आप अपनी वॉच लिस्ट को यहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ये जो मोस्ट इंक चार्ट्स ये वाला हमारे जो यहाँ पे सेकंड टैब है, इसमें हमारे जैसे देख रहे होंगे निफ्टी, बैंक निफ्टी, रिलायंस, जो स्टॉक्स यहाँ पे सबसे ज़्यादा सर्च किए गए हैं वो हमारे यहाँ पे आएंगे। और तीसरा यहाँ पे हमें दिख रहा होगा top today's top trending scans. यहाँ पे हमारे जो भी स्कैन्स जो होंगे आज के दिन में यहाँ पे सबसे ज़्यादा देखे गए होंगे वो हमारे यहाँ पे आ जाएंगे। जैसे ये देखिए 200 मूविंग एवरेज का हमारा जो स्क्रीनर है उसके यहाँ क्रॉस ओवर बहुत लोगों ने देखा है, तो ऐसे करके यहाँ पे बहुत आ जाते हैं। तो अब हम सबसे पहले देखते हैं कि हम अपना खुद का स्क्रीनर यहाँ पे कैसे बना सकते हैं। तो चलिए अब हम यहाँ पे आ गए हैं। इसके बाद देखिए आपके सामने जैसे ये स्लाइड ओपन होके आ जाएगा। अब इसमें यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे मैं आपको कोई एक स्क्रीनर, सबसे पहले तो मैं आपको एक स्क्रीनर दिखा देता हूँ जैसे कोई बना हुआ। चलिए मान लेते हैं हम जैसे शॉर्ट टर्म ब्रेकआउट ये वाला है, हमने यहाँ पे कॉपी कर लिया। अब यहाँ पे हम आ गए। अब इसमें यहाँ पे देखिए आपके पास क्या क्या है। यहाँ पे सबसे पहले तो लिखा है stock passes all of the below filters in cash segment. अब यहाँ पे सबसे पहले ये जो आपको यहाँ पे बोल्ड लाइन वर्ड्स दिख रहे होंगे हमारे, इनको आप चेंज कर सकते हैं क्लिक करके। यहाँ पे पास कर सकते हैं या फेल कर सकते हैं। जैसे हमारी जो हम कुछ डालेंगे, जैसे कि 5% से नीचे के स्टॉक या कुछ भी हम जो अपना क्राइटेरिया डालेंगे, अगर स्टॉक्स उनको पास कर रहे होंगे तो ही इसमें आएगा, अगर फेल कर रहे होंगे तो उसको भी हम वैसे लगा सकते हैं। यहाँ पे ऑल पे भी करके ऑल या एनी ऐसे कर सकते हैं। यहाँ पे कैश जो सेगमेंट है, यहाँ पे आपका ये बकेट आ जाती है। बकेट से हमारा मतलब है जैसे हमारे बैंक निफ्टी के स्टॉक्स हो गए या कैश सेगमेंट के जितने भी स्टॉक्स हो गए, या हमारी जैसे मिड कैप 50 या निफ्टी 100 200, ये आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। यहाँ पे एक जो मुझे सबसे अच्छा फीचर लगता है वो यहाँ पे हमारा आता है वॉच लिस्ट का फीचर। वॉच लिस्ट आपने यहाँ पे देखा होगा, जैसे हम यहाँ पे क्लिक करके इसको खोलते हैं, हमने यहाँ पे वॉच लिस्ट खोल लिया। तो इसमें अगर आप देखते हैं तो आप कोई भी स्टॉक यहाँ पे जाके ऐड कर सकते हैं और अपनी वॉच लिस्ट जो है वो बना सकते हैं। और उसके बाद जो आपने वॉच लिस्ट यहाँ पे बना ली होगी उसमें आप यहाँ पे अपना फिल्टर लगा सकते हैं कि इस जो हमारे ये चार्टिंग का स्क्रीनर होगा वो केवल आपकी वॉच लिस्ट के स्टॉक्स को ही स्क्रीन सर्च करेगा, जो आपके यहाँ पे आप जो भी अपने फिल्टर्स लगाएं। तो चलिए अब मैं आपको यहाँ पे ये बना के एक स्क्रीनर दिखा देता हूँ, उसके हिसाब से हम बाकी के अपने जो स्क्रीनर्स हैं उनको देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे अब देखिए आपको क्या देखना है, जैसे मैं एक दिखा रहा हूँ आपको, मान लीजिए मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ ओपन। हमारा आज का जो स्टॉक ओपन हुआ वो हमारा जो था ग्रेटर देन था यहाँ पे अब हम ले आए ग्रेटर देन। अब इसमें हम यहाँ पे ले सकते हैं हाई ले सकते हैं। चलिए मान लिया अब लेटेस्ट यहाँ पे जो आपको लेटेस्ट दिख रहा है ये हम कर लेते हैं वन डे अगो, यानी one day ago previous day के हाई से जो हमारा स्टॉक आज ओपन हुआ यहाँ पे वो आ जाएगा। अब जैसे मान लीजिए हमारा ये आया, हमने सबसे पहले चलिए इसी को देख लेते हैं यहाँ पे, इससे हम थोड़ा समझ जाएंगे कि यहाँ पे क्या हुआ है। जैसे देखिए यहाँ पे इसका हाई इस स्टॉक का, यहाँ पे ये कैंडल बनी हमारी प्रीवियस डे की, इसका हाई यहाँ पे रहा होगा तो हमारा जो आज ओपन हुआ है वो इसके ऊपर ओपन हुआ है। तो इसी हिसाब से आप यहाँ पे और लगा सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप यहाँ पे 52 वीक्स का लगा सकते हैं, 52 वीक्स हाई के लिए कैसे हमारा आया वो सब आप यहाँ पे लगा सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे एक और चीज़ लगा लेते हैं। जैसे अब हमने यहाँ पे देखा कि हमारे स्टॉक यहाँ से ओपन हुआ लेकिन नीचे भी आया। चलिए अब हम एक और लगा लेते हैं। ये हमारे जो मैं screener ये बना रहा हूँ ये हमारे इंट्राडे का सबसे बेसिक screener माना जाता है। अब इसमें देखिए जैसे मान लीजिए मैं एक और लगाता हूँ यहाँ पे फिल्टर। अब यहाँ पे मैं लगाता हूँ एक और, मान लीजिए मैं लगा रहा हूँ ओपन इक्वल्स। अब इसमें जैसे मैं लगा देता हूँ मान लीजिए लो। अब इसको जैसे मैं रन कर रहा हूँ जे, अब हमारे जैसे सबसे पहले ये आया जेपी एसोसिएट्स, आज इसकी हमारी जो एक्विजिशन की न्यूज़ आई होगी हो सकता है वो भी आप लोगों ने देखी हो। अब देखिए ये स्टॉक हमारा ओपन हुआ तो ये बिल्कुल भी इसकी जो नीचे की विक है वो आपको यहाँ पे नहीं दिख रही होगी, which shows कि हमारे स्टॉक में बिल्कुल भी डाउनवर्ड मूवमेंट नहीं आया। इससे हमारा जो मोमेंटम स्टॉक्स है वो हमारे यहाँ पे पता। तो इस हिसाब से हम जैसे मान लीजिए मैं ये वाला देखता हूँ, ये स्टॉक मैंने यहाँ पे ओपन किया, यहाँ पे देखिए अब इसमें भी हमें ये जो है विक नहीं दिख रही है। यहाँ पे हमारे ये ओपन हुआ, ये हमारा प्रीवियस डे के हाई के आगे से ओपन हुआ और इसमें हमारा जो है वो नीचे की तरफ की बिल्कुल भी विक हमारी यहाँ पे नहीं दिख रही है। अब इसके बाद मैं एक और चीज़ आपको यहाँ पे बता, तो जैसे हमने यहाँ पे देखा होगा कि हम बहुत सारे स्क्रीनर्स को देखते हैं, उसमें से कोई हमें पर्टिकुलर फिल्टर, जैसे ये जो एक पर्टिकुलर मैंने लाइन लगाई है यहाँ पे, ये आपको एक पर्टिकुलर फिल्टर का काम कर रही है यहाँ पे। तो हो सकता है हमने बहुत सारे स्क्रीनर्स देखे होंगे, वो पूरा screener तो अच्छा नहीं लगा हो, लेकिन उसमें से कुछ जो हमारे फिल्टर होंगे, स्पेसिफिक फिल्टर्स, वो ही हमें ठीक लगे होंगे। तो उसे अगर हम कॉपी करके एक अपना कस्टमाइज screener बनाना चाहते हैं तो वो अब हम यहाँ पे देखते हैं। मान लीजिए मैंने अभी ये आपके सामने वहाँ पे खोला था, तो इसको हम यहाँ पे देखते हैं। अब मान लीजिए हमें ये जो पहली लाइन है, हमारा पहला फिल्टर, इसको हम कॉपी करना चाहते हैं और अपने लिए खुद का screener बनाना चाहते हैं, जो हमने दो लगाए हैं अपने फिल्टर्स, उनके साथ इसको भी जोड़ना चाहते हैं। तो यहाँ पे देखिए कॉपी फिल्टर टू क्लिपबोर्ड ये लिख के आ रहा होगा जब हम ये ब्राउन वाले पे जा रहे हैं, तो इसको हमने यहाँ पे कॉपी कर लिया। अब इसके बाद हम अपने screener पे आ गए, यहाँ पे ब्लू कलर का आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे हम जैसे ही पेस्ट कर देंगे, ये देखिए ऑटोमेटिकली हमारे यहाँ पे वही फिल्टर पूरा उठ के आ गया और यहाँ पे पेस्ट हो गया। इसको आप रन स्क्रीन screener करेंगे तो यहाँ पे देखिए केवल हमारे तीन स्टॉक्स रहेगा जो इन तीनों क्राइटेरिया को हमारे सेटिस्फाई कर रहे हैं। इस हिसाब से जाके आप और भी जैसे और भी स्क्रीनर्स आपको दिखेंगे, उन स्क्रीनर्स की मदद से आप यहाँ पे जाके अपना एक जो कस्टमाइज screener है उसको बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप जाके उसको सेव भी कर सकते हैं।
अब सेव करने के लिए यहाँ पे देखिए कंपलसरी फील्ड तो आपका नेम है। जैसे हमने मान लीजिए नेम हम कुछ भी दे देते हैं, ए बी सी मान लीजिए, मैं और कोई नेम नहीं, ए बी सी नेम ही दे दे रहा हूँ यहाँ पे, तो उसी नाम से हम सेव कर सकते हैं। यहाँ पे स्क्रीनर हम जो हमारे स्कैन कैटेगरी है वो हम कैसा अपना यहाँ पे रखना चाहते हैं। मान लीजिए क्रॉस ओवर या अदर स्कैन में जाके हम प्राइवेट या पब्लिक किसी में भी जाके यहाँ पे सबमिट करके उसको सेव कर सकते हैं। तो हमारे ये जो है वो स्क्रीनर जो है वो हमारा ऑटोमेटिकली यहाँ पे सेव हो जाएगा। इस हिसाब से हम अपना जो है इसका स्क्रीनर हम यहाँ पे बना सकते हैं। जो जैसे हम अपनी वॉच लिस्ट यहाँ पे अब मैं आपको दिखा रहा हूँ, किसी दिन हम इस पर भी वीडियो लेके आएंगे कि हम अपनी वॉच लिस्ट में कैसे एक्सेल की हेल्प से यहाँ पे अपने जो है स्टॉक्स जैसे निफ्टी 200 हो गए, हमारे पर्टिकुलर स्टॉक्स को कैसे हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं।